नमस्कार दर्शकू अंग्रेजो पारत शड़ो दे नाल नाल उन्ना ने पारत नू सवच, साफ, सुन्दर निर्मल बनान दा सुपना विख्या गांधी जी दे इस सपने नू साकार करंदे लई परदान मंतरी नरिंदर मोधी जी दी अगवाई विच पारत सरकार ने स्वच पारत अभियान दी शुरुआत कीती एशुरुआत दो अक्तूबर 214 दे विच गांधी जी दे जनम दीवस दे राजकार तिली तो हुई ते पांच साला दे विच इस अभियान ने अपने मिथे होई टीचे नू प्रापत कीता हुन इस अभियान दा दूसरा पड़ाव चल रहा है गांधी जी दी विचारतारा सच ते अहिंसा दे दो सिधानता ते अधारत है एक व्यापक विचारतारा है प्रियोगवा दी विचारतारा है ते इस विचारतारा दे विच स्वच्ता निर्मलता नो पूरा महत्तपुरन स्थान दिता गया है असल दे विच गांदी जी ने स्वच्टा साफ सफाई नू ईश्वर पक्ती दे नाल जोड़या है उनना दा मनना है कि साफ सफाई करना ईश्वर पक्ती दे ही बराबर है दोस्तो दर्शको महात्मा गांदी जी दी विचारतारा असल दे विच है की गांधी जी दी विचारता रदे विच स्वच्चता दी की गल कीती गई है इना सारे प्रेशनाते आ जैसी इस प्रोग्राम दे विच चर्चा करांगे ते विशा रहेगा गांधी जी दी विचारता रदे विच स्वच्चता दा महत मेरे नाल बेठे ने डॉक्टर विने शर्मा मुखी इतिहास विबाग डियेवी कॉलेज दस हुआ ते नाली बेठे ने मेडम प्रॉतिमा मुखी इतिहास विबाग हंसराज महला विद्याले जलंदर आप जी तो बहुत बहुत स्वागत है मेडम प्रॉतिमा अजिस्वेले व सी गल कर देया है गांधी जी विचार तारा दी एक बहुत व्यापक विचार तारा है जने पूरी दुनिया नो पर वाबत कीता है यह विचार तारा एक चिंतन असल देवीच है की जब उसी सर महात्मा गांदी दी गाल कादी है और खास दोरते उना दी विचारतारा दी गाल कादी है तृममांगी उना दी विचारतारा पंजित थम्माते यानि कि Five Pillars दे हुते है दारत है सब तो पहला तो गाल कर दे हैं सचाई दी यानि कि Truth दी दूज़े गाल कर दे हैं औne on violence यानि कि अहिंसा दी तीज़े गाल कर दे हैं औो सर्वोद्या या जिरी आपके कह सकने हैं कि सरबदे पले दी गाल कर दे हैं और चौथी जिरियों गाल कार दे हैं, सत्य अग्रहदी कार दे हैं, और पंजवी जिरी गाल कार दे हैं, ओ है ट्रस्टी शिफ दी, सो इना विचो जेकर मैं सब तो इंपोर्टेंट या सब तो महत्वपूरन जरी थंब दी गाल कारा, तो ओ हैगा उना दे सच्चाई अते अहिंसा दी गाल, और आई थिंग जदो मैं सच्चाई दी गाल करांगी सर्थ, मैं बहुत खुबसूरत एक कहाणी उना देना दसना चावांगी, जितों तुसी महसूस करोंगे के महात्मा गांधी दे लई सट जरा है किस हद तक उना दे जिंदगी विच एहमियत रख दाए, कैंदी ने गुजरात दे विच एक लेडी जरी है, ओ महात्मा गांधी नो मिलना आई, उना ने उस उना बारे बड़ा सुनया सी, ते उना दा चोटा बेटा जरा है, मिठा खान दा बड़ा शकीन सी, उना नो लगया के शायद गांधी जी जरी ने उस दी इस समस्या दा हल जरूर देन गे, सो ओ लेडी जरी है महात्मा गांधी को लाई, जदो उना ने अपने समस्या दी गाल कीती, ते महात्मा गांधी ने बिना ज़िए बड़ी निराश होई कि मैं ता चोटी जी गाल कही सी और एक हफ़ते बाद ओ फिर गांदी जी को लाई ते गांदी जी ने कहा सारा बच्चे नू समझाया के देखो मिठे खान ना तोड़े दंद खराब हो जान दे हैं सेथ खराब हो जान दी है ते बच्चा बड़ बहुत शकीन है मैं आप मिठा खान दा है मैं हो छोटे जे बच्चे नू कि मैं कह सकता है तो इत्हों अपा अंदाजा ला सकते हैं कि महात्मा गांदी जरे ने उन्हादे जीवन दे विच सचाई जरी है किनी एहमियत रख दी सी बिलकुल बहुत वड़ी गाल है और गांद जिन्दगी है वनू दो निबाए है लिए जी बेकल ख़ींन केकर दी कि कि सवच्चता शनू व्यक्ती लिक्ती गत दोर धे अपनानी चाही दी बिलकुल इसी अपने परिवारतों अपने करतों दों फिर प्रांत रश्टर तक हाएuben अचेश्वाइन चेंग चहिए मैं कर देयां है यह सिवस्चता अपनावांगे ताहीज रहां कि बिलकु इते बारे महात्मा गांदी न करें कि शुचता नो अपना आचरण बना लाएना चाहिदा जिस अपना आचरण बना लॉआ आचरण न था आचरण लोगा टेर निश्चित रूप जिड़ी स्वचता है ओ तो अगे जाके साधी आदत बन जाएगी जिस तरह आज दे समय दे विच वी देख रहे हैं कि जैसी कोविड-19 दे समय दी गल कर रहे हैं ते समय भी स्वच्ता देखो किनी महतव पूर्ण है हर एक विक्ति देली शायद आज तो पहला इनना इते महतव नहीं दे रहे सी इनना महतव नहीं दे रहे सी पर अज सानों नहीं महतव पूर्ण लग रहे हैं तो इसलिए स्वच्छता दे महात्मा गंदी ने बहुत जादा जोड़ दिता है चाहे आसी महात्मा गंदी दे दखनी पार दे विच प्रवास दे समय दी गल कर लिए या इंग्लान दे प्रवास द जरूड निश्चेत रूप दे विच किती है बिलकुल बिलकुल एक गल बिलकुल ठीक है कि महात्मा गंदी जीने सवराज तो भी जादा जे किसे चीनों महतव देता है तो उस सवच्छता है और सफाही है मैड़म जी ऐसी महात्मा गंदी दे डिवड़ दी विचार तारा नो देख देए जीने सवच्छता नो उनने बहुत परात्मिकता देती है बहुत उचस्थान देता है उनना ते की परबाब पया केड़ी संस्कृती ने उननो परवाविद कीता केड़े विचारा ने परवाविद कीता कि उननने सवच्छता नो सवराज तो भी जादा मात् जिल्व हम वसक्राइश देवी सबस्केतित विलियूं गाल का देब सक्कुर्ण और पष्छमी सिविलाइशेशन संस्कृति डिवी और कास तोडु काम में दो पागां मदाव ने जना पो घुद हम साउत एफ्रिका घंथा विले गया जड़ा व захला है लेजिसलेटिव असेम्बली दे विच ए ऐलान कीता सी के और दसन दी कोशिच कीती सी के हिंदुस्तानी वी उन्ने साफ और स्वच ने जे उना नूवी ओहोजियां जेनिया सर्कम्स्टैंसेज ओहोजी जेरे वातावरन दिता जावे जिमें के साउथ एफरिका विच रह रहे वाइट सेटलर्स नूव और जदो गांदी जी वापिस हिंदुस्तान आंदे हैं 1915 दे विच क्योंके गांदी जी दा पूरा परिवार जरा है राजकोट दे दिवान देनाल संबंदत सी और जदो पारत वापिस आंदेने ता पहली गालजरों जान देने के बंबे प्रेज देन्सी दे विच प्लेग फैला होया और इदे विच कोई शक नी कि अनू पता सी के ए गुजरात वी फैल सकता है तो गांदी जी ने आंदे ही पहला एक काम कीता के सारे लोका नू इस गालवाल अकर्शत कीता के किमें आपा एक एक गली कार नू साफ रखना है ता जो प्ल स्वराज तो वद जिरा है स्वचता है जेकर स्वचता नहीं ता स्वराज दा जिरा जिस लई आपा स्वराज मंग रहे हैं उस दी भी कोई एहमियत नहीं है बिलकुल सर और नाल मैं कहूंगी के स्वराज पान दे नई वी गांदी जी कहन दे सी मेनू सहत मंद लोग है साथे देश विच काटो काट होन गिया एक तंदरुस्त यूथ जिरा है युवा जिरा है जदों ओ स्वराज दी गाल करेगा ता मुकंबल ही जिरा होना दा सपना है ओ बिलकुल पूरा हुएगा बिलकुल ठीक है डॉक्टर भी ने जिस तरह मैं आपने दसेया की पस्चिम संस्क्रिती दी कई जगा अलोचना भी कीती है साफ सफाई दा जेडी तारना है उन्हाने पस्चिम तो लही है और नाल दी नालो ना दी जड़ा परिवार दा महाल सी ओधे बारे जरूर दसो की उन्हाने कितना परवावित की ता गांदी जी दे सुचता दे विचाराना दे बिलके रहन दे जी ओनों मिल दे सी ओनो हथ वी लगन दे सी जी त privacy टी टी तिस जायद होना दे माता जी ने एक दो वर्य ऑनो इस गल दे बारे क्या वी कि उस तरह नहीं करना चाहिए की यह क्या बभी कि तो अपने परिवार तो अपने बच्पन तो यह चीज सिखदार है क किसी एक वरग विशेश्ता एक व्यक्ती विशेश्ता कम सफाई नहीं है बिलकुल इज़ शायद उनने बच्पन तो ही महसूस कर ली सी कि हरे एक व्यक्तिनों सफाई वालती आं देना चाहिदा हरे एस गलनों अपने मन्दे वाट है महात्मा गांधी ने खुद सफाई कर दे रहे आप खुद कर दे रहे ते उस तो बात बाकी लोकान भी यह आ लेए प्रेड ते जड़े आधा दक्षिन फरीका दा आधा श्टेस ही गा उस दुरान उन्हाने उथे सफाई वस्ते कर रेकर काम किते उथे उथे इक चीज था उन अलगी दे ना चाहिता है तो महात्मा गंधी ते मान दे विचार्स ही ओरने देखे की उथे लोग है उथे जड़े ज़ए दखनी पर्रीका दे पार्ती वापारी है ओंगा बड़ा अशी बड़ा विकास कर रहे तो नह दे उत्ते जड़े चड़े अधृ एंच अधा लगा सअब नाएचने सभी नाएचने ग कि नाएचने झाल ना एंडी आई यि फ्लिभ covered अर्ट्व नाएचने घ目emot व्ले टुर्ड़िन खोलगएफ और पारदी युझे सफाइब कार नाएचने मेरत पूरा नहीं कमें यह बेल लियान दी कोशिच कीती जाएधी की पार्ती लोगानु वपार दे कार न आदे क्योंकि एस अफायी पसंद लोग नहीं बिलकुर बिलकुर तो जे किते हैं कोई लोग महात्मा गांदी दीकल नहीं मान रहे थे यसी एक दो इतना दे उधारना भी देखते हैं जिते मह आजे वी शायद आपा जरी सफाईद ही गाल कर दे हैं, मतला में नू इंज लाग दे हैं कि जरा अपने कार कूरा चक्कन वारा आनदा है, आपा उसनू कूरा वाला कहने हैं, जद के में नू इंज लाग दे हैं, कूरा वाला नहीं होता सफाई वाला है, कूरे वाले ता असी हैं, सो गांदी जी ने इस गाल ते उत्ते जोर देता कि व्यक्तिगात तौरते कूड़ा भी असी तुट रहे हैं, लेकिन असी सफाईदे लईजे रहे हैं, असी कहने है कि म्यूंसिप आलिटीज या सरकारां ते जोर लाने हैं, जेकर आपकेते कूड़ा वेख दे आप कहने हैं, देखो सरकार कुछ नहीं कर रही हैं, लेकिन गांध उन्हाने अपनी इंडिविज्वाल एक्जाम्पल तो और जिथे वी जान दे सी सर चाहे उकिसे उनिवर्सटी दे प्रोग्राम दे विच है चाहे उ हरीदवार गए उते जिथे तको आप सफाई दे बारे काम कर सकते सान उना ने कीता दूजा सर ओ लोका नू इस गालतों वी प्रेरित कार दे सी के सफाई सिर्फ सफाई दे तो औरते नहीं असी लेरे सफाई जेरी है असी एक तरीके नाल सेहत मंद होन वालवी सफाई दा बहुत एहम रोल है आज दे सर जी आपा कोवेड दी गाल करिये ते जरी हिंदुस्तानी लोकां दे विच दे रा थुकन दा ए है सो शायद गांदी जी ने व्यक्तिगत तोर ते लोका नुं कया के सफाई दे लई असी जिम्मेदार है और जिसनू आपा कूरे बाला कहन दे ने उसाफाई बाला है ते आपा आप जिरे हां ते मतलब सोच बदलन दी जरूरत है कि सानू किस नजरिये दे नाल आसी देखन है बिल्कुल व्यक्तिकत तोरते जिए असी खुद अपने आले-द्वाले दे सफाई रखांगे बाक्यानू प्रेरित कर सकांगे जिए मैं खुद ही सफाई ने रखांगे जेस्टरा मैडम ने अज बड़ी वदिया शुरुआ दे विची उधारन दिती सी कि जिए खुद ही आतम चंतन नहीं करांगे आतम परिक्षण नहीं कर पांगे ते शायद आसी दूसरे किसी वी व्यक्तिरों नहीं समझा सका बिल्कुल ठीक इसलिए इसलिए उन्हे चोटी जी हो रहा है कि गंदी जी नहीं कोरी पुछा गया कि तुसी जे तो उनों एक दिन ले सब्सक्राइब करांगे जे तुसी की करोगे ते गांदी जी नहीं किया मैं अपने नस्दीक कोई वी मेनू बस्ती दिखेंगी जिते मैंनों गंदगी लगएगी में उसे जांगा थे सफाई करांगा मैं जिस मर्जी जगह पहुंच जांगा मेरे लिए प्राथमिकता चरवांगा स्वस्त रवांगा ते अगे विकास भी कर सकांगा दूसरे अनों भी प्रेडित कर सकांगा तो ए विचार सी जिस तरह तुसी दस्या कि उन्हाने कि मेरी इच्छा है कि मैं सफाई जड़ी है उन्हों करांगा और गया हूंगा इस तरह दिए एक्जामपल भी उन्हाद पास एक गंदगी है जी वो कुछ लोगा नहीं जड़े होणा नहाल सहयोगी हो थी आ आया उन्हानें कहारे कि गंदगी नहीं क्यों है किने पैलाई एगिया तो गंदी जी सफाई करने ही चाहिए घटों सफाई करेगा जी गंदी जी भड़े इस गलतों निराश ह कि इस सफाई वाले दा काम नहीं क्यों कि गंदगी असी फैलाई है इस गंदगी नू साफ करना साधी जिम्हारी बिल्कुल उन्हीं जिम्हारी है पर जो दो नहीं मनें तो बड़े हरान होए कि एक सूटेड बूटेड जिनाल गांदी जिनाल नहीं पता से बेंगों सूटेड कि काल हो तो उन्हों एक दसनी चांवांगा जरूर कि जिस तरह गुजात विद्या पीठ जो तो महात्मा गांदी जी ने बनाई तो थे उनने नो एक आश्रम दा स्वरूप देता है उनने क्या कि एस आश्रम देविच एक नियम रख दिता जाएगा जेड़ा भी व्यक्ति इस आश्रम देविच आएगा इस आश्रम चे नमा विक्ति आएगा ओधी सब तो पहली एक उनों कम दिता जाएगा क्यों जिनने शौचाल ले ना जी सफाई करेगा बिलकुल तो लोग देखे बड़े हरान हुंदे सी कि जदों कुछ किसी वडी गिंतिच लोग जादा है जादा लोग आंदे सी गांदी जी खुद नाल जांदे सी चाडू लेके बाल्टी लेके आप उथे अलग लग जगाते जाके सफाई कर दे सी एक चीज़ जड़ी निजी उदारन है व्यक्तिकों तो दारन है ए गांदी जी दे व्यक्तित तव दाएगा एक एस तरह दाचे खुद अगए आए खुद नाने साफ सफाई कीती और लोका नो प्रेरित कीता सिर्फ पाशन या किताबां दे विचे गला नहीं है उना दी परसनेलिटी जड़ी है उन लोका नो प्रेरित कर दी है कि तुसी अगए आओ और साफ सफाई दे विच अपना हाथ बटाओ मैड़ जिस विले असी गांदी जिदे सुच्छता दे विचार देख देया कि किस तरह उना ने साफ सफाई दे ले खुद चाड़ू चाक लिया और अगए आए लोका नो प्रेरित कीता आज दे संदरभ दे विच तुसी एदा की महत्तब देख देयो इन ना विचारां था सब बिलकुल मैं एक होड़ गाले थे आड़ करना चाहांगी जोदो मैं गांदी जी बारे पाड़ दी है ता मिनू एक लाइन उना बारे पता लगी और केंदे सी के थोड़ा बाथरूम एनना क्लीन होना चाहिदा है जिन्ना के थोड़ा ड्रॉइंग रो ते मिनू बड़ी चंगी गाल लगी और मिनू लाग दे आजदा जरा यूथ है थोड़ा जाओनू सफाई प्रती मैं एनी कहांगी के उ सचेत नहीं ने उना नू पता है लेकिन अजे वी एक हिच के चाहट है के एक काम मेरा नहीं है मैं अपने परिवारिक तोरते वी कवाजे मैं अपने बच करम नहीं बलके फखर महसूस करना चाही तर इत्वंसर में एक होरगाल कहांगी क्लास दे दुरान कई वार बच्चे कहने के मैं वसी कैनडा जाना है कैनडा बड़ा साफ है कि मेरे मन वची एक विचार आंदा सी कि कैनेडा एक बंदा है जेरा बड़ा साफ है और हिंदूस् क्योंकि असी उसनु साफ नहीं रखते हैं, जो मिनु लाग दाए, सर एविन गल बहुत अच्छी लाग दी है कि कैनडा वाके एक बंदा है, और बच्चे बार-बार कहां कि मैम कैनडा दी सडकां बढ़ियां, सोनियां ने, हिंदुस्तान गंदा है, सो हिंदुस्तान गंदा ह जेकर असी इसनु अपनी मॉरल, अपनी नेतिक जिम्मेदारी समझन, कई वार ना सर जमें असी कई वार कॉलेज विच भी दूरों बच्या नू जान दे होई देखांगे, ते मैं एक वार इन जी देख रही सी, कि दो कुडियां जेरियां ने आपस विच गालकारियां ने दोना दे हाथ देवे चिप्स दा पैकेट फड़या होया है, उन जेकर तुसी किसे पच्छमी देश वे जाऊंगे, ते वार बच्चा जिरा है, उस दा इन बेल्ट उनू छोटे हूंदे तो उसनू सिखाया गया है, कि जदू उसने कोई चीज खतम कार देती है, ते उस ची मेमरी है जी बांगी है कि उत्थे उना ने चाड़ देता, तो इत्थे यूथ जिरा है, तोना जा आपा अपने मन विच ले आई है कि जे असी कोई चीज खा रहे है, कुछ वी चीज पाकेज जिरा खोले है, सोच नू के, असी उनू नहीं सुटना है, उसनू अपने बैग चल लिया, कि गांधी जी दे सपने आनो सकार करिये, इस अभ्यान नो तुसी की में देखते हो, डॉक्स अब जड़ा गांधी जड़ा स्वच भारत अभ्यान है, एक देखो, एक कोई योजना नहीं है, आसी आम तोरते देख दे आया है, कि अजाद पारत देविच योजना बन दिया रही है, पान साला योजनावा, तेन साला एक साला योजनावा, इनो का अभ्यान दा रूप दिता गया, तांकि एदे विच वड़ी गिंति लोगां दी शमूलियत हो सके, और लोग इनो अपना समझ के कर सकन, बिल्कुल, इस स्वच भारत अभ्यान जड़ाव है, इस अभ्यान दे विच शुरू कीता गया, ते उदो लग रहा सी, मैं में एक इत्यास था विद्यार थी होंदे ना ते इनो समझन दी कोशिश कीती हो स्वेले, ता उदो इदे विच स्वच्छता दी गल कीती गई, पर इदे विच होना देखो, जड़ा स्वच्छतों आतम निर्बरता तक दी गल आ गई है, तो अच्छ पारत अभ्यान जड़ा पारत सरकारवलों चलाया गया, विच वद तो वद स्टूडेंट्स नू, आम नागरिकानू, सब नू नाल जोड़न दी कोशिश कीती गए, ते उननो सिख्यत करन दा एक जुमाल आ गया, और इस अभ जड़े पानी दे नाल जुड़े होई सपने सी, उनननो अगे रख्या गया है, सस्टेनेबल डेवल्पमेंट दी स्थिर विकास दी गल कीती गई है, तो ए बौत वड़ा अभयान है, और इस अभयान दे नाल नाल ए बहुत जरूरी है कि लोग जड़ी है, उनननना दी सोच जड़ी है, ओ भी बदली जावे, मेडम तुसी सारे स्वचता दे गांधी जड़े विचार है, इनना बारे थोड़ा की संदेश जड़ा है, और नो कांट देना चांदे हो, सर पहली गांधा में कहूंगी के स्वचता जड़ी है सिर्फ आपा साफ सफाई तक सीमत ना करिये इस स्वचता जड़ी है सिर्फ अपना आड़ा-ड़ा साफ करना ही नहीं, इस ता मतलब है अपने स्वच विचार करने, किसे प्रती करना, किसे तरम प्रती करना करनी, या किसे दे विचारा नू गलत कहना इस नूवी, सो मैं कवांगी कि गांधी जी ने एक एहा है कि कोई कम छोटा नहीं और किसे दी आपा विचारता रहा नो सोच नो गलत नहीं कह सकते जिए व्यक्ति दी सोच जड़ी है ओभी स्वच्छ होनी चाहिए आला दौ आला साफ होवे ओदे नाल दी नाल एडी सोच है ओभी स्वच्छ होनी चाहिए दॉक्तर वी ने तुसी की संदेश ना चाहन देओ साथे दर्श कान जिस तरह महात्मा गंदी जी ने बार बार लिख्या है कि मैं लाइफ इस मैंसेज कि मेरा जीवन ही मेरा संदेश है बिल्कु दो पदा चलता है महात्मा गंदी ने किस तरह बच्पन तो स्वच्छता पूरण जीवन वतीत कीता हो आप साथ कर लेगे सारे आतम से योग करिए को दूजरा से योग करिए ते मेरे ख्यालना लासी निश्चिद रूप एक स्वच्छ ते स्वस्थ पारत दा निर्मान कर सकांगे बिल्कु ठीक है दर्श को गंदी जी दे सपने नो साकार करना है पारत नो स्वच्छ साफ सुत्रा ते निर्मल बनाना है इसलिए जरूरी है कि हर व्यक्तियों देच जोगदान पावे गंदी जी ने खुद चाड़ू उठाया खुद कोशिश की थी कि देश नो साफ सुत्रा करिए साड़ा सारे दा ये फार्ज है साड़ी सारे दी जुमेवारी है कि असी एग्गे आईए प्रण चाहिए अपने समाज नो अपने परिवार नो अपने देश नो सुच बनाए ते सारा जड़ा विशव है वह विक्सित थे विकास ये विकसित बन सके तो एही संदेश है अपने कारे करम दा आ डॉक्टर वीने मैडम परोथीमा तुसी इस कारे करम ना जुड़े इस इस प्रोग्राम चे अपने विचार सांजे कीते थोड़ा बहुत बहुत तन्वाद दर्श को तुसी वेस प्रोग्राम दिनाल जुड़े थोड़ा भी बहुत बहुत तन्वाद